Let us celebrate spirit of the game. Super coaching लाया है दिल से चैंपियन सेल। ये सेल चलेगा 20 से 22 ऑफ नवंबर तक। अब मिलेंगे exclusive offers and discount on all super coaching. अगर आप कर रहे हैं इन एग्जामिनेशन की तैयारी तो जाइए आज ही इस ऑफर का लाभ उठाइए।
हे एवरीवन, आज हम लोग कुछ इसी एक ऐसे डिस्कशन या ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो मुझे लगता है कि इस मोमेंट पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप सबको पता है कि एग्जामिनेशन में ऑलमोस्ट वन मंथ का टाइम बचा है, थर्टी डेज़ का टाइम बचा है। अब इस वक्त क्या होता है कि I know कि I have also been in your place of course, so I know कि और आप लोगों के एक्सपीरियंस से जो मुझे पता चलता है कि आप में से बहुत लोग एक अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं हमारे साथ, एंड वो प्रॉब्लम इन जनरल ये होती है कि मैम लास्ट मोमेंट पे ऐसा लग रहा है कि कुछ पढ़ा ही नहीं है, सब भूल रहे हैं, ऐसा क्या करें कि सब चीज़ें याद रहे या वो कॉन्फिडेंस बना रहे। तो आज हम उसके बारे में कुछ आपके साथ में डिस्कशन करेंगे कि ऐसी कौन सी ट्रिक्स आप इस मोमेंट पे चीज़ें या टिप्स ऐसी क्या फॉलो कर सकते हैं जिससे कि आपको चीज़ें याद रहें और कॉन्फिडेंस आपका बना रहे। ठीक है, अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूँ तो अभी तक हम कुछ 370 टाइप क्वेश्चंस कर चुके हैं थाउजेंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ में। टेलीग्राम ग्रुप जिसने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, मेक श्योर कीजिए आप लोग ज्वाइन कर लीजिए for all the updates and notes and everything. Classes की टाइमिंग्स की बात करते हैं तो एट थर्टी पी एम पे हमारी होती है YouTube session and nine thirty P M पे होता है मास्टर क्लास। दोनों ही फ्री क्लासेस हैं, ट्यूसडे टू सैटरडे इनका आ, जो स्केड्यूल है वो रहता है। ठीक है, एजुकेटर के बारे मेरे बारे में आप नहीं जानते तो पढ़ सकते हैं। इसके अलावा ये सीरीज जो है वो चल रही है यूट्यूब पे, इसको आप फॉलो कर सकते हो। बूस्टर कोर्स ऑलरेडी रनिंग है। नया स्टार्ट होने वाला है GATE plus CSIR NET life sciences course GATE, जिसमें कि कंप्लीट कोर्स आपको मिलने वाला है फरवरी 2024 के लिए। यहाँ पर लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी based on new pattern, organised course structure मिलेगा, कंपलसरी सब्जेक्ट केमिस्ट्री है, ऑप्शनल सब्जेक्ट ये सारे होते हैं, डीपीपी मिलेगा, डिटेल पीवाईक्यू डिस्कशन मिलेगा। आपको यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेंगी फोर्टी प्लस आवर्स की और रिकॉर्डेड सेशंस मिलेंगे टू फिफ्टी प्लस आवर्स के। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पर सेल की तो आप देखोगे यहाँ पर कि एक ऑफर चल रहा है बेसिकली जो कि आपका बहुत कम टाइम के लिए है, लिमिटेड टाइम ऑफर है, मोस्टली ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर मतलब टुडे, आज तक के लिए ये ऑफर आपका लिमिटेड है। इसमें आपको थ्री थाउजेंड फिफ्टीन रुपीज़ में एग्जाम डेट तक का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है और यहाँ पर आपको जो कोड यूज़ करना होगा वो होगा दीपशिखा। दीपशिखा ये कोड जब आप यूज़ करेंगे तो आपको जो भी डिस्काउंट्स यहाँ पर अवेलेबल हैं वो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो थ्री थाउजेंड फिफ्टीन रुपीज़ में एग्जाम डेट तक का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, अपनी जो भी आपको प्रेपरेशन करनी है वो सब कर सकते हैं। Now start करते हैं बात करना कि भाई ऐसा क्या करें कि जो भी चीज़ें हम ऐसे लग रहे हैं हमें भूल रहे हैं वो याद रहे। तो सबसे पहली चीज़ जो आपको फॉलो करनी है यहाँ पे, देखिए बहुत सिंपल बात है, मान लीजिए आप डेली बेसिस पर किसी दो टॉपिक को पढ़ रहे हैं, दो टॉपिक का मतलब दो यूनिट्स को पढ़ रहे हैं फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, अब उन दो यूनिट्स में से मान लीजिए आपने कोई एक यूनिट से आपने पढ़े मान लीजिए चार टॉपिक, दूसरी यूनिट से आपने पढ़े मान लीजिए वापस से कोई दो या तीन टॉपिक, ठीक है। अब आप क्या करेंगे कि ये जो टॉपिक्स आपने पढ़े हैं, ठीक है, सबसे पहली चीज़ अगर इस मोमेंट पे फॉर एग्जांपल अभी तक आपने नोट्स बना के रखे हैं, if notes like you have made notes, तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। आप उन नोट्स को ही एक बार फटाफट सुपरफ्लुअस नज़र से देख लोगे, सरसराती नज़र से एक बार फटाफट देख लोगे, आपको लगेगा कि हाँ भाई रिकॉल हो जा होने लगेंगी चीज़ें। या फिर अगर आपने नोट्स नहीं बनाए हैं तो आप बहुत एक सिंपल अप्रोच अपनाएंगे अपकमिंग थर्टी डेज के लिए। रात में सोने जाते वक्त या फिर जब कभी भी मान फॉर एग्जाम्पल आप वॉक पे हैं, जब कभी भी लेजर टाइम है, मतलब जब कभी भी आपका ऐसा टाइम है जिसमें आप और कुछ नहीं कर रहे हैं, कोई एक एक्टिविटी कर रहे हैं जिसमें आपका दिमाग नहीं इस्तेमाल हो रहा, ठीक है, लेटे हैं सोने के लिए, वॉक पे जा रहे हैं, for example you taking a shower और समथिंग लाइक that, तो ऐसे सारे टाइम पे जहाँ पे आपका दिमाग नहीं इस्तेमाल हो रहा, उस वक्त आप चीज़ों को क्या करेंगे, रिकॉल करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने ये चार टॉपिक पढ़े तो उन चार टॉपिक में से एक से शुरू करो, एक से शुरू करके फटाफट से सोचने सोचने की कोशिश करो कि मैंने क्या क्या पढ़ा था इस टॉपिक में। फॉर एग्जाम्पल आपने नाइट्रोजन फिक्सेशन पढ़ा, फटाफट सोचो कि ओके सबसे पहले तो नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म आएगा, मेटाबॉलिज्म आएगा तो उसमें पांच स्टेप्स होते हैं, पांच स्टेप ये होते हैं साइकिल में, किस किस में क्या क्या होता है। फिर उसके बाद डीनाइट्रिफिकेशन, नाइट्रिफिकेशन कौन कौन से इसमें स्पेसिफिक टाइप के जो स्पीसीज हैं वो यूज्ड होती हैं, यूज़ होती हैं। फिर इसके बाद में जो बैक्टीरिया होता है उसकी क्या खास बातें होती हैं। फिर आगे चले नाइट्रोजन फिक्सेशन के प्रोसेस पे कौन कौन से जीन्स होते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं, कहाँ से नॉड फैक्टर्स आते हैं, नॉड जीन्स आते हैं, कहाँ से नॉड्यूलिन जीन्स आते हैं, उनका काम क्या होता है, फिर सिम प्लाज्मिड क्या होता है। फिर एग्जाम्पल उसके बाद में जो आपके बाकी के फैक्टर्स एंड चीज़ें हैं, लाइक हीमोग्लोबिन हो गया, ठीक है, चाहे आपका जो नाइट्रोजनेज एंजाइम हो गया, उसके जो फैक्टर्स हो गए, उसके टाइप्स हो गए, या उसका जो उसके अंदर जो सब यूनिट्स हैं वो हो गई। हर एक चीज़ को आपने दस से पंद्रह मिनट के अंदर पूरा आप रिकॉल कर लेंगे अगर आपने अच्छे से एक बार पढ़ा है उसको तो। अब मान लीजिए आपको कोई ऐसा टॉपिक, एक ऐसी कोई पॉइंट मिला जो आपको नहीं याद आ रहा वहाँ पे, तो वापस से आप you will go back to your books and you will revise कि अच्छा ठीक है इसमें ये था, मैं ये चीज़ भूल रहा था या भूल रही थी और अब मुझे अब पक्का हो जाएगा वो कि नहीं अब दिस इज लाइक दिस. हाँ जी, तो ये तो हो गई रिकॉल करने की एक टेक्निक। तो सबसे पहली जो टेक्निक मैंने आपको बताई है वो है रिकॉलिंग, एक्टिव रिकॉलिंग, ठीक है, एक्टिव रिकॉलिंग। और इस एक्टिव रिकॉलिंग में आप क्या कर रहे हैं, जब कभी भी आपके पास टाइम है इस प्रोसेस को आप करते रहेंगे। तो उससे क्या होगा कि जितना भी टाइम मिला दिन भर में आपने जितना भी पढ़ा उसको आप चलते फिरते आपने रिकॉल कर लिया, अपने दिमाग में दोहरा लिया, आपको वो चीज़ रट जाएगी, क्योंकि अब आप उस पर दिमाग लगा रहे हो, थोड़ा जोर डाल रहे हैं अपने दिमाग पे उसको रिकॉल करने के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट तो हो गई ये। सेकेंड पॉइंट, आपने फॉर एग्जांपल दिन भर में किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक के नोट्स बनाए। अब नोट्स बनाने के बाद में आप क्या करेंगे कि उन नोट्स को ऑफकोर्स आपने इस, या फिर नोट्स नहीं बनाए तो आपने हाईलाइट करके पढ़ा है मान लीजिए, ठीक है, बुक्स में ही। तो दोनों ही प्रोसेस में आपको रात में जब सोने जा रहे हैं तो पाँच से दस मिनट का टाइम देना है और उस बुक को या उस नोट्स को जो भी आपने जहाँ से भी पढ़ा है उसको फटाफट पाँच से दस मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, पाँच से दस मिनट के अंदर जितना भी पढ़ा है पूरे दिन में उसको फटाफट पेज बस पलटा पलटा के देख लो, ठीक है। अगर ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो पीडीएफ बस स्क्रॉल करके देख लो। उससे होगा क्या कि जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उस पर आपकी आंखें वैसे ही टिक जाएंगी, आपको वैसे ही दिख जाएगा और आपको रिकॉल भी हो जाएगा। तो अगेन एक्टिव रिकॉलिंग का ये सेकेंड पार्ट है या सेकेंड टेक्निक है जैसे भी आप इसमें एक्टिव रिकॉलिंग कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट टिप जो मैं आपको यहाँ पर देना चाहूँगी वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रैक्टिस। तो क्या करेंगे आप डेली बेसिस पर, आपको मैं पहले भी आपको ये चीज़ बोल चुकी हूँ, दोबारा ये चीज़ मेंशन कर रही हूँ, डेली बेसिस पर, डेली बेसिस पर आपको एक बहुत सिंपल काम करना है कि कम से कम, अब ये जो टाइम है ना इसमें कम से कम आपको फिफ्टी क्वेश्चंस लगाने और ये फिफ्टी क्वेश्चंस रैंडम होने चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए किसी एक पर्टिकुलर यूनिट या टॉपिक के उठा लिए हमने, और अगर आप एक पर्टिकुलर यूनिट या टॉपिक के भी उठा रहे हैं तो वो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, स्पेसिफिक भी हो तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो मान लो आपने पचास क्वेश्चन किसी भी टॉपिक के उठाए, लेकिन कोशिश करो कि एवरी एवरी डे मतलब न्यू टॉपिक्स हो, ऐसा नहीं कि एक ही टॉपिक पे अटके हैं दस दिन तक, ठीक है, क्योंकि अब वो टाइम नहीं बचा है। तो पचास सवाल आपने उठाए, पचास सवाल आपने किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक के उठाए और एक दिन में सॉल्व कर लिए, ठीक है। मान कोशिश करो कि जो आपने पढ़ लिया है टॉपिक उसी के वो क्वेश्चंस उठाओ, और जब वो क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे तो जो आपने पढ़ा है वो आपको याद रहेगा और आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि नहीं नहीं भाई चीज़ें याद है। तो क्या होता है ना, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हो और पढ़ी हुई चीज़ से क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो जब क्वेश्चन बन रहे होते हैं तो हमें बहुत पीस ऑफ माइंड मिलता है, कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है कि भाई नहीं याद है, ऐसा लग रहा था बस हमें कि नहीं याद है, बट जब क्वेश्चन सामने आ रहे हैं, ऑप्शन सामने आ रहे हैं तो सब याद आ रहा है, ठीक है। पहली तो ये चीज़ होती है। सेकेंड पॉइंट यहाँ पे होता है, मान लीजिए आपको कोई चीज़ नहीं याद आ रही, मान लो आपको ऐसे कुछ लगा कि ये मैंने नहीं पढ़ा, ये स्किप हो गया ये पार्ट, तो आप उसको जाकर फटाफट से रिवाइज भी कर लेंगे। तो ये थर्ड पार्ट है जहाँ पर आप प्री, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे डेली बेसिस पर, कम से कम पचास सवाल। फोर्थ जो कौन जो चीज़ है जो कि आप करने वाले हैं वो है एवरी संडे। अब तो आपके पास बहुत कम टाइम बचा है, तो वीक में या कोई भी एक दिन निकालो, हफ्ते में, सप्ताह में कोई एक दिन निकालो, और इस दिन आपको क्या करना है, इस दिन आपको पूरा तीन घंटे बैठना है एग्जाम हॉल लाइक कंडीशंस में, ठीक है। अपने सामने टाइमर लगा लो, है ना, एग्जाम हॉल लाइक कंडीशंस में बैठना है, अपने सामने टाइमर लगा लीजिए, बैठिए वहाँ पर और इस तीन घंटे में पूरा पेपर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, पूरा डिटेल्ड मैनर में, बिल्कुल एग्जाम हॉल लाइक सिचुएशन में, कोई उस वक्त डिस्टर्बेंस नहीं है, कुछ कुछ छुट के नहीं जाना है। और देखो कि क्या चीज़ें पता करनी है इसमें, ये देखो सबसे पहली चीज़ कि भाई जो आपका आउटपुट निकल के आ रहा है वो किस तरीके का आ रहा है। सबसे पहले तो कितने मार्क्स बने, कितने मार्क्स बने इसमें देखना है आपको कितने पॉजिटिव हुए कितने नेगेटिव हुए, ठीक है। थर्ड, जो पॉजिटिव नेगेटिव हुए उनमें से कितने आपने श्योर शॉट तरीके से किए थे और कितनों में आपने तुक्का मारा था, ठीक है। फिर आपको इससे ये पता चल जाएगा कि भाई आपका जो तुक्का है या जो गेस वर्क है आपका वो कितना एप्ट है, कितना सटीक बैठता है। तो अगर आपका तुक्का मारने वाले क्वेश्चन ज़्यादा गलत हो रहे हैं तो इसका मतलब आपका जो गेस वर्क है वो इट इज़ नॉट गुड, वो गलत आपका गलत रास्ते पे दिमाग ले जाता है, तो फिर आपको एग्जाम में वो यूज़ नहीं करना। लेकिन अगर आप जब गेस वर्क कर रहे हैं और उससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस ठीक हो रहे हैं, मतलब आपका दिमाग सही डायरेक्शन में काम कर रहा है, फिर आप इस टेक्निक को यूज़ कर सकते हैं एग्जाम में भी। तो ये चीज़ और एक बार में नहीं डिसाइड होगी, ये कम से कम तीन से चार बार करोगे तब जाके फाइनल आपका एवरेज आउट निकल के आएगा कि भाई ये आप इस तरीके के इंसान हो, इस तरीके से आपका दिमाग काम कर रहा है, ठीक है। ये हो गया fourth point every Sunday. And fifth and the last point will be कि आपको मेक श्योर करना है कि आप डेली बेसिस पर कम से कम एक घंटे का जो टाइम है वो स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ रिविजन के लिए रख रहे हैं। रिविजन, रिकॉलिंग और रिविजन में डिफरेंस है। रिकॉलिंग में आप बुक्स को नहीं देखते हैं, आप अपने मन में चीज़ों को रिकॉल करते हैं। रिविजन में आप किताबों, नोट्स, इन सबको यूज़ करके आप रिविजन करते हैं। तो जो पाँच से दस मिनट लास्ट का रिविजन है वो उस दिन का रिविजन है, लेकिन ये जो एक घंटे का रिविजन मैं आपको बोल रही हूँ ये है डेली बेसिस पर नहीं, बल्कि वीकली आपने क्या पढ़ा, कुछ महीनों पहले आपने क्या पढ़ा था, उसमें से कोई भी टॉपिक उठा लो रैंडम जो आपको लग रहा है आप भूल रहे हो, उठा के फटाफट उसको रिवाइज कर लो, एक घंटा, हाफ एन आवर, जो भी, ठीक है। ये काम करके देखोगे, आई गारंटी यू कि आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि आप भूल रहे हैं चीज़ें। और ये लगता भी है ना तो इस फीलिंग को अंदर सिंक इन मत होने दो, क्योंकि बहुत सिंपल बात है, ये सिर्फ लगता है, ऐसा होता नहीं है, ऐसा सबको लगता है। जितने लोग प्रेपरेशन कर रहे हैं, जो टॉप भी करने वाला है एग्जाम, उसको भी ये लगता है कि मैं सब भूल रहा हूँ, सब भूल रही हूँ, ठीक है। लेकिन ultimately you do very good, ultimately you clear the exam with a very good rank. क्यों? क्योंकि वो आपके बैक ऑफ द माइंड, या अगर मैं बोलूँगी कि भाई सिर्फ आपको लग रहा है, आपने पढ़ाई तो करी ही है ना, याद तो है ही ना चीज़ें, ठीक है। तो बस उस चीज़ को उस चीज़ पे फेथ रखो कि नहीं मैंने पढ़ाई की है, मैंने मेहनत की है, अपना कॉन्फिडेंस बूस्टेड रखो, अपना और प्रैक्टिस करते जाओ जिससे कॉन्फिडेंस और बूस्ट होते जाए, ठीक। इतनी चीज़ें करोगे आई एम श्योर इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। इतने में आराम से जे आर एफ रैंक क्रैक कर लोगे टॉप हंड्रेड, टॉप फिफ्टी रैंक्स के अंदर, ठीक है। चलो, so this is all for this particular session. मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care everyone, bye.